नमस्कार, आप देख रहे हैं DNP INDIA हिंदी और मैं हूं आपके साथ रोजी अली। आप सभी को कृष्ण जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई। भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को पूरे देश भर में मनाया जा रहा है। जन्माष्टमी को 11 और 12 अगस्त को मनाया जा रहा है। जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर सभी मंदिर सजकर तैयार हो गए हैं और अब हर किसी को भगवान श्री कृष्ण के पैदा होने का इंतजार है। भगवान श्री कृष्ण की नगरी मथुरा को भी भव्य रूप में सजा दिया गया है, लेकिन कोरोना वायरस के चलते सार्वजनिक रूप से सभी भक्तों के लिए कृष्ण नगरी को 11 अगस्त तक के लिए बंद कर दिया गया है। इस बीच मथुरा में पूरे नियमों के साथ हर साल की तरह जन्माष्टमी मनाई जाएगी। लेकिन क्या आप जानते हैं, पूरी दुनिया में पूजने वाले भगवान श्री कृष्ण का एक ऐसा मंदिर भी है जहां पर आप भगवान श्री कृष्ण को लगातार नहीं देख सकते हैं। ऐसा क्यों है और इसके पीछे का क्या कारण है, इसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। वृंदावन में श्री बांके बिहारी मंदिर के नाम से मशहूर भगवान श्री कृष्ण का एक बहुत बड़ा मंदिर मौजूद है, जिसे भगवान श्री कृष्ण का सबसे बड़ा मंदिर कहा जाता है। यहाँ पर आप भगवान श्री कृष्ण को लगातार नहीं देख सकते हैं। इस खास और भव्य मंदिर में भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी एकाकार रूप में मौजूद हैं। जन्माष्टमी के दिन सबसे ज़्यादा भीड़ इसी मंदिर में उमड़ती है। कहा जाता है कि बांके बिहारी मंदिर में मौजूद प्रतिमा को किसी ने नहीं बनाया है। यह प्रतिमा स्वामी हरिदास जी के अनुरोध पर प्रकट हुई थी। इसके साथ ही ये भी कहा जाता है कि ये प्रतिमा लकड़ी की है। राधा कृष्ण का एक रूप होने की वजह से इस मंदिर का नाम श्री बांके बिहारी मंदिर नाम दिया गया है। बांके बिहारी मंदिर में बांके बिहारी जी के दर्शन लगातार आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप यहाँ आएंगे तो लगातार आप सेवकों के द्वारा पर्दे को हटाते और लगाते हुए देख सकते हैं। कहा जाता है अगर कोई भक्त टकटकी लगाए भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति को लगातार देखता रहता है तो भगवान श्री कृष्ण उनके साथ चले जाते हैं और ऐसा कई बार हो भी चुका है। इसी कारण से यहाँ पर भक्तों को भगवान श्री कृष्ण के पूरे दर्शन नहीं दिए जाते हैं।